वेलकुम तो आर चैनल और तोड़े अगेंग टॉपिक इस एक्टिविटी मैच्ट अ कॉलम और यू कन सी यह आलफ़ाबेट लैटर्स एक्टिविटी को हम डिजाइन करने के कोशिश कर रहे हैं तो इस प्रीविश वीडियो में हमने कुछ कुछ mixing letter capital थे और small थे जिसमें से हमने capital letter को जो था वो सरकल कर वाना था student से और वह वली activity डिजाइन की अब यही activity के जब हम अफने student को n capital and small letters u concept १ंकों सिखा रहे है capital nasıl होते हैं जो हम चेक करने के लिए कि उन्होंने कि इतना का है यह ज़ो नौ़जिग को दैना चाहा तो एस तरह की बीप अपप्स्धाइब कर सकते हैं मुझे पिछली वीडियो में बुटाया था आपको सब्सक्राब कि नियुग है 1959 कि इसको मैचे करने होते हैं उसिमिलारिटीस को देखना शुरुरू बस mem actually इवन हैं कौन सी ओड हैं यह चीज़ें जो हैं वो उनकी अंडर्सेंडिंग में आ जाती हैं जब भी कॉलं मोस्ली स्टुडेंट हैं वो कॉलम मैचिक की जो एक्टिविटी होती है एक्सर पेपर में भी हम यह आइटम करते हैं तो इसको देखे बड़ा हुश होते क्योंकि य अब हमने क्या करना है हमने करना है कि हमने जो सेम लेटर्स है मीन्स वो कैपिटल में भी है और स्मॉल में भी है उनको मैच करना है लाइक ए एक कैपिटल को हमने स्मॉल लेटर के साथ मैच करना है फिर है S S यहाँ पर urgent नमबर पे भी है उसको हमने इसके साथ मैच करना है फिर है G जी देखते हैं कि यह यहाँ पर कहा है जी स्मॉल लैटर्स में कहा है ओके जी सेकंड नमबर पर यह हमने जी को मैच किया पर उसके बाद है डर्बल्यू कैपिटल को स्मॉल के साथ मैच करें यह बात याद रखेगा बी लेकिए आप अपने श्रूरून को स्केल भी यूज करने का कह सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर रफली जो है वो सॉल्व करती हूँ ताके जल्दी से हमारी वीडियो जो है वो आजए मैं जादा लैंधी वीडियो नहीं बनाना चाहती जस्ट आपको हम कंसेप्ट दे रहे हैं हाओ वो कें डिजाइन दी डिफरेंट अक्टिविटी टू तीचा बेसी क्लासे आर ये रहा आर के फिर है सी स्मॉल को स्मॉल लैटर को कैपिल के साथ मैच किया फिर है ए एन लास्ट पी नोट लास्ट बट लीस्ट एफ तो एफ यहां पर सबसे उपर था ये थी जी हमारी कॉलम मैच एक्टिविटी टू गीव आर स्टूरेंट्स नॉलिज अबाउट दा कैपिल एन स्मॉल लैटर कैसे वो डिफरेंटियेट कर सकते हैं कैसे हम उनका चेक कर सकते कि लेकिन अब चोटिये बाई आन के बादू कर दिया गया है भी है इस डिफ्रेंस का यह नहीं तो आप भी इस तरह की एक्टिविटी बहुत सिंपल है डिजाइन कर सकते हैं इसलिए यह वीडियो आपके साथ शेयर करें ताकि आप अपने बच्चों की लर्निंग को खुद आसान बना सकें और स्मार्ट बना सकें तो हमारे चैनल को सब् करते हैं जो कि आपके बच्चों की लर्निंग को असान बनाते हैं